महाभारत से जुड़ी कुछ ऐसी कहानिया हैं जिनके सबूत हमें आज भी मिलते हैं बहुत से लोगों के मन में यह सवाल ही उड़ता होगा कि जिन जगहों का नाम महाभारत में इस्तिमाल हुआ है वो वर्तमान में कहां इस्थापित हैं आफो में यह एस video में जानते हैं कि गलियूग में इन जगों का क्या नाम है सबसे पहला नाम आता है हस्तिनापूर का महाभारत के लगभग पुछ कहानी हस्तिनापूर के साथ ही महाभारत का युद्ध भी इसी जगह के लिए हुआ था वर्तमार में यह जगह उत्तर प्रदेश के मेरट से लगभग 37 किलोमेटर दूर इस्थी थे दूसरे जगह का नाम है उज्जानिक महाभारत काल में उज्जानिक वो जगह है जहां पर गुरु दूराचारे ने कौरवों और पांडवों को शिक्षा दी और उन्हें योद्धा बनाया वर्तमान में यह जगह काशीपूर है जो उत्तराखण में है वर्तमान में यहां भीम शंकर मंदिर भी है जो बारह ज्योतिर लिंगों में से एक है और कहा जाता है कि यहां पर भगवान शिव के स्थापना स्वयम भीम ने की थे तीसरा इस्थान है वर्णावर्त महाभारत में वर्णावर्त वह जगह है जहां कौर्वों ने लाक्षा ग्रिह बनवाकर पांडवों को मारने का प्रयास किया था वर्तमान में यह जगह बागपत नाम से जानी जाती है चोथा स्थान है पांचाल पांचाल वह जगह है जहां द्रौपदी का जन्म हुआ था इसी वजह से द्रौपदी को पांचाली नाम से भी जाना जाता था पांचाल जगह चम्बा नदी और हिमालियों के बीच उत्तर पदेश में इस्तित है पांचवा इस्थान है इंद्रप्रस्त इंद्रप्रस्त वो जगह थी जिसका निर्माण पांडवों ने करवाया था उस वक्त वो पांडवों की राजधानी थी और आज पुर्य देश की जिहां उस वक्त का इंद्रप्रस्त आजका दिल्ली है चठा नाम आता है तक्षिला का तक्षिला जो माभारत काल में गंधार प्रदेश की राजधानी थी कौरों की माता गंधारी गंधार की राजा शुबल की पूत्री थी कहा जाता है कि यहीं पांड़ों के वन्शज जनमेजय ने अपने पिता परिक्षित की साप काटने से मिर्तिव के बाद क्रोधित होकर सर्प यक्य का आयूजन किया था जिसमें हजारों आग जलकर भस्म हो गए थे यह जगह वर्तमान में आज पाकिस्तान के रावल पिंडी में है झाल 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 इसी प्रकार के अपडेट्स लेते रहने के लिए हमारे चैनल हिंदू रिचूर्स को सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन को क्लिक करना ना भूले धन्यवाद